नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है रजनीश, स्वागत करता हूं आपका हमारे YouTube channel connecting India Exim solution में। दोस्तों, connecting India Exim solution India का ऐसा प्लेटफॉर्म है जो आपको export import से रिलेटेड सारी जानकारी डिटेल में बताता है, आपको समझाता है india से export कैसे करें, india में इंपोर्ट कैसे करें, उसका प्रोसीजर क्या है, क्या-क्या डॉक्यूमेंट आपको बनाने पड़ेंगे, किस तरीके से मार्केटिंग करनी है, किस तरीके से आपको बायर फाइंड करना है, इन सारी चीज़ों के बारे में जो है प्रैक्टिकली हमारे यूट्यूब चैनल के माध्यम से आपको जानकारी दी जाती है। तो इसी के साथ मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को Subscribe करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको हमारे आगे आने वाले वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहें। दोस्तों, वीडियो में बढ़ते हैं आगे, बात कर लेते हैं india से pomegranate export के बारे में। india से जो है अनार का export काफ़ी अच्छा होता है और वर्ल्ड के अंदर अगर देखा जाए तो अनार के उत्पादन में india नंबर वन पे है और काफ़ी अच्छा जो है अनार यहाँ पे प्रोड्यूस किया जाता है और india के डिफरेंट डिफरेंट एरियाज़ के अंदर जो है सेल किया जाता है। तो इसमें दोस्तों हैरान करने वाली बात यह है कि india से जो pomegranate का export होता है वो ओनली सेवन परसेंट होता है। तो सात परसेंट का export होता है, बाकी नाइन्टी थ्री परसेंट जो है हमारा डोमेस्टिक मार्केट में ही सेल होता है। अगर आप इस बिजनेस के अंदर हैं तो आप चाहें तो इस परसेंटेज को बढ़ा सकते हैं, आप अपनी इनकम को भी बढ़ा सकते हैं। फॉरेन कंट्रीज के अंदर आप export करें। और pomegranate जो है काफ़ी सारी कंट्रीज के अंदर export होता है india से और काफ़ी अच्छा पैसा जो है इस प्रोडक्ट के अंदर बनता है। तो दोस्तों शुरू करते हैं कि pomegranate को india से कैसे export किया जाए। तो दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बताया कि india ओनली सेवन परसेंट जो है अपना प्रोडक्शन का export करता है। अगर पूरे वर्ल्ड की रिक्वायरमेंट को देखा जाए तो करीब एक लाख टन की जो है रिक्वायरमेंट रहती है और एक लाख टन का जो है export डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज से एक दूसरी कंट्रीज को किया जाता है pomegranate का। उसके अलावा अगर हम बात करें चैप्टर की, जीरो एट चैप्टर में यह आता है और इसका एच एस एन कोड जो है आपका zero eight one zero nine zero one zero रहता है। और फाइनेंशियल ईयर की बात करें दो हज़ार बाईस तेईस की कि india से कितना export हुआ है, तो फाइनेंशियल ईयर दो हज़ार बाईस तेईस के अंदर sixty two thousand two hundred eighty metric ton का जो है export हुआ है और उससे जो इनकम जनरेट हुई है वो है fifty eight point three six million dollar का हमने export किया। तो दोस्तों काफ़ी अच्छा वॉल्यूम है, फिफ्टी एट मिलियन डॉलर का हमने यहाँ से export किया india से और करीब सिक्सटी टू थाउजेंड मैट्रिक टन जो है export किया गया है। तो काफ़ी अच्छा ये बिजनेस है। और अगर इसके एच एस एन कोड की बात की जाए तो zero eight one zero nine zero one zero में ये फाइल होता है। तो आप इस पे जो है गवर्नमेंट के अच्छे खासे बेनिफिट भी आपको यहाँ देखने को मिल जाते हैं, ड्रॉबैक और रोड टैप भी आपको इसमें जो है मिलता है, तो वो भी एक एडिशनल बेनिफिट आपका रहता है। और अगर इसकी टॉप इंपोर्टर कंट्रीज़ की बात करें कि भाई आ, india से अगर आप export करें तो किन किन कंट्रीज़ में इसकी डिमांड रहती है, तो इसकी डिमांड जो है यूएई में है, बांग्लादेश में है, नेपाल में है, नीदरलैंड है, कतर है, स्विट्ज़रलैंड है, सऊदी अरेबिया है, Malaysia, Oman, Thailand, France, Bahrain, Kuwait, Indonesia और स्पेन के अंदर जो है आप इसका export कर सकते हैं। काफ़ी अच्छा export जो है इन कंट्रीज़ में हमारे यहाँ से हो रहा है और कई लोग हैं जो यहाँ से export कर रहे हैं ऑलरेडी और बहुत अच्छा मुनाफा कमा रहे हैं। जैसा कि मैंने बताया कि इस प्रोडक्ट का export बहुत कम हो रहा है india से। प्रोडक्शन के मामले में india नंबर वन है, काफ़ी राज्यों के अंदर जो है इसका प्रोडक्शन होता है। अब देखते हैं दोस्तों कि किन किन राज्यों में इसका अच्छा प्रोडक्शन होता है जहाँ से आप pomegranate खरीद के जो है export कर सकते हैं। तो दोस्तों pomegranate ग्रोइंग स्टेट की बात करें तो उनमें नंबर वन पे आता है महाराष्ट्र, उसके बाद है कर्नाटका, फिर गुजरात, आंध्र प्रदेश, मध्य प्रदेश, तमिलनाडु और अब राजस्थान में भी इसकी खेती की जाने लगी है। जालोर के अंदर से काफ़ी अच्छा जो है pomegranate होना लगा है अभी, और वो जो है नेपाल, बांग्लादेश वगैरह में भी जाने लगा है, यहाँ से भी, राजस्थान से भी। तो आप जो ज़्यादातर जो एक्सपोर्ट होता है वो आपका महाराष्ट्र से बहुत अच्छा, नासिक से अच्छा खासा एक्सपोर्ट होता है, और आपका JNPT port, Nhava Sheva port से वहाँ से एक्सपोर्ट होता है। अगर इसकी एक्सपोर्ट वेराइटीज़ की बात करें तो गणेश, भगवा और मृदुला वगैरह है। उसके बाद इसकी अगर अवेलेबल साइज के बारे में बात करें तो जीसीसी कंट्री में जो आपका साइज चलेगा, मतलब वो 300 टू 450 ग्राम का एक होना चाहिए। एक फ्रूट जो है 300 टू 450 ग्राम्स का होना चाहिए, जिसके अंदर गणेश और भगवा की जो वेराइटी रहती है वो रहेगी। नीदरलैंड और जर्मनी में बात करें तो उनमें 250 से 300 ग्राम चलता है और गणेश और भगवा वाली वेराइटी जो जाएगी आपकी। यूके के अंदर बात करें तो एक फ्रूट का जो वेट है वो भी 250 से 300 ग्राम होना चाहिए। इतना बड़ा फ्रूट होना चाहिए कि उसका वेट जो है 250 से 300 ग्राम हो, और ये वैरायटी आपके आगे एक्सपोर्ट होती है। अगर मिडिल ईस्ट और जीसीसी कंट्रीज़ की बात करें तो 200 से 250 के आसपास का वेट हो एक फ्रूट्स के अंदर तो वो जो है आपका एक्सपोर्ट हो जाता है। उसमें अरक्ता और मृदुला करके जो वेराइटी है वो आपकी एक्सपोर्ट हो जाती है। एंड सेम जो नीदरलैंड और जर्मनी एंड यूके वगैरह आप करते हैं तो उनमें भी सेम जो है 200 से 250 ग्राम का आपका वेट होना चाहिए, और अरक्ता एंड एंड मृदुला जो है आपका वहाँ पे एक्सपोर्ट हो जाता है। पैकेजिंग की बात करें तो साढ़े तीन किलो का भी इसका पैकेजिंग होता है और करीब करीब पाँच किलो तक इसकी पैकेजिंग चली जाती है। और चार पाँच चार पाँच छः फ्रूट्स जो है, जो भी बाहर की डिमांड आती है उस हिसाब से रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंगली जो है फ्रूट्स को जो है एक बॉक्स में, कॉरुगेटेड बॉक्स के अंदर इसकी पैकेजिंग होती है तो उसमें रखा जाता है। और फोर्टी फीटर कंटेनर में आपका जाता है, ट्वेंटी फीट में भी चला जाता है, फोर्टी फीट में भी चला जाता है। रिफर कंटेनर आपको इसमें चाहिए होता है। अगर आप फोर्टी फीटर कंटेनर में करेंगे तो ऑब्वियस सी बात है कि आपका थोड़ा मटेरियल ज़्यादा चला जाएगा, ट्वेंटी फीट में करेंगे तो आपका थोड़ा मटेरियल कम चला जाएगा। दोस्तों इस तरीके से जो है आप pomegranate का एक्सपोर्ट कर पाते हैं। काफ़ी अच्छी प्राइसिंग जो है आपको फॉरेन कंट्री से मिल जाती है इसकी। तो, तो दोस्तों बात कर लेते हैं डॉक्यूमेंटेशन के बारे में कि अगर आप india से अनार का एक्सपोर्ट, pomegranate का एक्सपोर्ट करना चाह रहे हैं तो आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट इसके लिए बनाने पड़ेंगे। सबसे पहले जो है आप अपना जीएसटी रजिस्ट्रेशन करा लें। उसके बाद आपको एक एडी कोड लेटर की जरूरत पड़ेगी। उसके बाद आपको import export कोड बनाना है, आरसीएमसी आपको एपिडा का इसमें ले लेना है। उसके बाद में आपका परफॉर्मा इनवॉइस बनता है, कमर्शियल इनवॉइस बनता है, फाइटोसैनिटरी सर्टिफिकेट आपका होगा, फ्यूमिगेशंस होंगे। उसके अलावा आपका बिल ऑफ लेडिंग होगा, शिपिंग बिल आपका इसमें फाइल होगा, सर्टिफिकेट ऑफ ओरिजिन आपका इसमें फाइल होगा। तो ये सारे सर्टिफिकेट और डॉक्यूमेंट आपको जो है एक्सपोर्ट के टाइम पर लगेंगे। कुछ डॉक्यूमेंट जो मैंने बताया वो एक्सपोर्ट से पहले बनाने, कुछ डॉक्यूमेंट जो है एक्सपोर्ट के बाद में आपको बनाने रहेंगे। उसके बाद दोस्तों अगर प्रोसीजर की बात करें तो कि कैसे एक्सपोर्ट किया जाएगा india से, तो सबसे पहले आप जो है मार्केटिंग अपनी चालू करें, फर्म वगैरह रजिस्ट्रेशन करा लें, पोर्ट रजिस्ट्रेशन करा लें अपना, आप आर सी एम सीज वगैरह ले लें, import export कोड वगैरह ले लें। जब आप ये सब ले लेंगे तो आप मार्केटिंग चालू करें, बायर ढूंढना चालू करें। जब आपको बायर मिल जाता है, ऑर्डर उससे लें, पेमेंट आप उससे डलवा लें। पेमेंट डलाने के बाद सिंपली आपको जो है यहाँ से पैकेजिंग करानी है, सप्लायर से को ऑर्डर्स देना है।
और प्रॉपर जो भी साइजेस वगैरह वहाँ चलती है तो प्रॉपर पैकेजिंग आप करा लें, कोई ख़राब क्वालिटी का मटेरियल नहीं होना चाहिए, नहीं तो फिर बाहर रिजेक्ट करेगा बाद में तो आपका रेगुलर जो है आप एक्सपोर्ट नहीं कर पाएंगे। तो प्रॉपर क्वालिटी का मटेरियल आप वहाँ से परचेज करें। परचेज करने के बाद जो है आप अपने पोर्ट पे या बॉर्डर पे जहाँ पे भी आप एक्सपोर्ट करना चाहते हैं कस्टम हाउस एजेंट आप अपॉइंट करें और उसके बाद आप मटेरियल को डिस्पैच करते हैं। पोर्ट पे आपका मटेरियल स्टफ भी हो जाता है, अगर आप पोर्ट के नियर बाई एरिया में हैं तो आप डायरेक्ट गाड़ी के अंदर रख के भी भेज सकते हैं या फिर आप फैक्ट्री पे कंटेनर भी मंगा सकते हैं। दोनों ही तरीके से जो है इसका एक्सपोर्ट किया जा सकता है। अनार इतनी जल्दी खराब होने वाली चीज़ नहीं, इसकी सेल्फ लाइफ काफ़ी अच्छी रहती है। उसके बाद जो है पोर्ट पे आपका कस्टम क्लियरेंस वगैरह और फ्यूमिगेशन फाइटोसैनिटरी सर्टिफिकेट्स वगैरह, सर्टिफिकेट ओरिजिन वगैरह ये सब हो जाएगा, शिपिंग बिल फाइल हो जाएगा। उसके बाद जो है आपका मटेरियल शिपिंग लाइन को दे दिया जाएगा। शिपिंग लाइन जैसे ही डिपार्चर होगा आपका वेसल का, उसके बाद आपको बिल ऑफ लेडिंग यहाँ पे बन के आ जाता है। बिल ऑफ लेडिंग बनने के बाद जो है सिंपली आप जो है अपने सारे डॉक्यूमेंट कलेक्ट करके बायर को कुरियर कर दें। बायर के पास जब मटेरियल पहुंच जाएगा तो बायर वहां पे ये डॉक्यूमेंट दिखा के अपना मटेरियल छुड़ा लेगा। तो इस तरीके से दोस्तों ये एक्सपोर्ट का प्रोसीजर कंप्लीट होता है। आप इसको जो है बाई एयर एक्सपोर्ट कर सकते हैं, बाई रोड एक्सपोर्ट कर सकते हैं, बाई सी एक्सपोर्ट कर सकते हैं। और नियर बाई कंट्री जैसे हमारी बांग्लादेश हो गया, नेपाल हो गया, भूटान हो गया, इनमें तो आप आराम से जो है इसको बाई रोड एक्सपोर्ट कर सकते हैं। लैंड कस्टम स्टेशन के थ्रू आपका क्लियरेंस हो जाएगा। बाई एयर में भी ये प्रोडक्ट काफ़ी अच्छा जाता है, ढाई सौ किलो, तीन सौ किलो, छः सौ किलो तक की रिक्वायरमेंट रहती है बाई एयर में भी। और बाई एयर आप जो कर देते हैं इसका शिपमेंट लैंड वगैरह में भी अभी जाने लगा है, नीदरलैंड के अंदर, काफ़ी सारे यूरोपियन कंट्रीज़ के अंदर भी हमारे यहाँ से एक्सपोर्ट होने लगा है। तो आप इस प्रोडक्ट का एक्सपोर्ट में आए और इस प्रोडक्ट का एक्सपोर्ट सीखें आप। अगर आप सीखना चाहते हैं कंप्लीटली एक्सपोर्ट एंड इंपोर्ट, तो हम आपको सिखाएंगे हमारे सेवन डेज के कोर्स के अंदर कि किस तरीके से आप इंडिया से जो है एक्सपोर्ट कर सकते हैं किसी भी प्रोडक्ट का। तो आप ज्वाइन कर सकते हैं हमारा ऑनलाइन ट्रेनिंग सेशन, जिसके अंदर मैं आपको सिखाऊंगा एक्सपोर्ट का प्रोसीजर, डॉक्यूमेंटेशन, मार्केटिंग, बायर कैसे ढूंढा जाए, बायर कैसे मिलेगा आपको, पेमेंट टर्म्स क्या होनी चाहिए, शिपिंग टर्म्स क्या रहनी चाहिए, किस तरीके से पेमेंट की सिक्योरिटी रखी जाए, और साथ में आपको सारा प्रोसीजर जो है लाइव दिखाया जाएगा कि हम कैसे हमारे प्रोडक्ट की मार्केटिंग करते हैं। मैं भी एक एक्सपोर्टर हूँ, किस तरीके से मैं एक्सपोर्ट करता हूँ, उन सारी चीज़ों के बारे में जानकारी जो है आपको दी जाएगी। तो दोस्तों अगर आप ट्रेनिंग ज्वाइन करनी है तो आप हमें स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। साथ में आप हमें फॉलो कर सकते हैं सोशल मीडिया पे, जिनके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, जिसमें आपको latest export import related updates मिलती रहेगी। आशा करता हूं दोस्तों वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.